नमस्कार दोस्तों, एक छोटा सा ethical concept जो आज बात करेंगे महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया seven sins मतलब सात पापों की अवधारणा के बारे में। बेसिकली गांधी जी क्या पे फोकस कर, करते हैं? 1925 में गांधी जी ने यंग इंडिया में यंग इंडिया न्यूज़पेपर में मेंशन किया है ये seven sins के बारे में। क्या है वो? बेसिक फर्स्ट है वेल्थ विदाउट वर्क। आप बिना हार्ड वर्क किए हुए, बिना विदाउट वर्क किए हुए अगर वो वेल्थ को गेन कर रहे हो ना तो हार्म करेगा, इसलिए आप हार्ड वर्क करो और वो जो वेल्थ है ना यूज़फुल रहेगा आपके लिए। सेकंड है प्लेजर विदाउट कैरेक्टर। अपना प्लेजर के लिए, अपना प्लेजर के लिए आप किसी को हार्म मत कीजिए। Just like a killing a animal for for taking on food. Third है बिजनेस विदाउट Ethics. इसका मतलब है आप बिजनेस कीजिए लेकिन साथ में Ethics को भी साथ में लेके चलिए। किसी भी चीज़ को बिजनेस कर रहे हैं तो देखिए कि ये बिजनेस से किसी का हार्म तो नहीं हो रहा है। फर्टिलाइजर्स कंपनी आप एग्जांपल दे सकते हो, प्लास्टिक कंपनी दे सकते हो, एडवर्टाइजमेंट दे सकते हो। इन्होंने कभी भी Ethics का ख्याल ही नहीं रखा कि इसका क्या हार्म होगा सोसाइटीज़ के लिए। नेक्स्ट है साइंस विदाउट humanity. आप ह्यूमन humanity को भी साथ में, मानवतावादी को भी साथ में रखो और साइंस को भी साथ में रखो। आप साइंस में डेवलप कर रहे हो ठीक है, लेकिन एक humanity भी एक जरिया है, जगह है इस अर्थ पे जो ह्यूमन ही साइंस को दिया है। तो गांधी जी ने ये बताते हैं इसमें कि साइंस विदाउट humanity ये बहुत ही डेंजरस हो सकता है। Knowledge without character. Knowledge without character का मतलब है जैसे ओसामा बिन लादेन के पास बहुत ज़्यादा नॉलेज था, लेकिन उन्होंने क्या किया, अपना नॉलेज को गलत यूज़ किया। गांधी ए पी जे अब्दुल कलाम एक गुड नॉलेजेबल पर्सन भी थे और गुड कैरेक्टर पर्सन भी थे। ओके, तो next religion without sacrifice. Without hard work, without sacrifice आप, आप वर्शिप नहीं कर सकते हो। आप जो वर्क कर रहे हो ना उसमें सेक्रीफाइस दो और उसी को वर्शिप एज ए रिलीजन मानो। नेक्स्ट है पॉलिटिक्स विदाउट प्रिंसिपल। आप without principle, without fundamental principle का पॉलिटिक्स नहीं कर सकते हो। इंडिया में एक खास बात है ना कि इंडिया का जो भी पॉलिटिक्स ये सब है वो ड्रिवन होते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा, वो डेमोक्रेसी एक कंट्री है इंडिया, तो ये एक अच्छी बात है। आप एक कंक्लूजन में लिख सकते हैं कि अगर हमें एक अच्छा सोसाइटी बनाना है, हमें अपना humanity को restore करना है, तो हमें ये गांधी जी के द्वारा दिया गया seven sins पे फॉलो अप करना पड़ेगा। So thank you, thanks for your love.